बच्चों आज हम चेप्टर पढ़ेंगे वो चेप्टर है हमारे शरीर में रक्त रक्त जानते हैं ना खून अगर हमारे शरीर में खून नहीं होगा तो क्या हो जाएगा हमें कई प्रकार की बीमारियां हो जाती है हमारे शरीर में वीखने साती है और हमें चक्कर आने लगते खाने की कमी से ये सब कुछ होता है, इसलिए आपको अच्छे से खाना खाना चाहिए, टाइम से खाना खाना चाहिए, और खाना भी कैसा खाना चाहिए, जो हमारे शरीर में रक्त की मात्रा को बढ़ाता है, बच्चो रक्त डारेक्ट नहीं बनता है, रक्त में कुछ रक्त इकाय होती है जिससे रग्त बनता है तो अब आप देखिए इस चेप्टर का इंट्रोडेक्शन करते हैं हम यह पाट शरीर भी ज्ञान से सम्मंदित है यह ज्ञान वर्दक भी पाट है इससे जब हम पढ़ेंगे तो इससे क्या होगा हमें कई ज्ञान भी मिलेंगे इससे हमे शरीर में रख्त के महत्व के बारे में भी पता चलेगा और क्या पता चलेगा हमें कि रख्त का जो शरीर में खून है उसका क्या महत्व है रख्त का क्या काम है रख्त कण कितने प्रकार के होते हैं और जो रख्त कण है वो कितने प्रकार के होते हैं रख्त दान क्यों करना चाहिए ये भी हमेंसे पता चलेगा कि इससे भी क्या फाइदे हैं इन प्रश्णों के उत्तर इस पार्ट में मिलते हैं ये पार्ट स्वच्चता रखने की आवशक्ता को भी रेखांकी करता है तो अब आप पढ़ेंगे चैप्टर मेरे साथ हमारे शरीर में रखतू मेरी छोटी बनन पूर्वा शुरू से ही कुछ कमजोर है पिछले कुछ दिनों से उसे थकान का अनुबव हो रहा है उसका किसी काम में मन भी नहीं लगता है उसकी भूब भी कम हो गई है मैं उसे निकटके डॉक्टर के पास दिखाने के लिए ले गया डॉक्टर ने उसकी सामाने उसे चार्च की तो कहा लगता है पूर्वा के शरीर में रखत की कमी हो गई है लेव में रखत की चार्च करा कर देख लेते हैं तभी सही पिलाज शुरू हो सकेगा क्या बताया उसने कि जो उसकी चोटी बहन है उसका नाम पूर्वा है वो शुरू से ही कमजोर है पर पिछले कुछ दिनों से उसे क्या हो रहा है थकान अनुबह हो रही है और उसका किसी काम में मन भी नहीं लग रहा है भूग भी नहीं लग रही है तो उसने उसके पास में जो कोई डोक्टर है उसे दिखाया और डोक्टर ने उसको सामाने जाज करने के लिए कहा पूरवा के शरीर में क्या है? रक्त की कमी हो गई लेब में रक्त की जाज करा कर देख लेते हैं तभी सही इलाज शुरूओगा जब तक कोई चीच का पता नहीं चलता कोई बिमारी पकड़ने में नहीं आती तब तक हम उसका इलाज नहीं कर सकते इसलिए पहले उसने जाज करवाई किसने जाज करवाई डॉक्टर ने जाज करवाई यह करकर उन्होंने निकट के पैथ लेब में रग्त की जाज के लिए भेज़ दिया गया क्या करा ये कहकर उन्होंने क्या करा उसको ड्रक्ट को जाच के लिए भेज दिया गड़ा मा की नर्स मेरी परीचित निकली परीचित याने पहचान वाली वह देखते ही बोली कहो दमल केसे आना हुआ मैंने उसे बताया कि ड्रक्टर रवी गुपता ने पूर्वा के खून की जाच के लिए आपके पास बिजवाया है मैंने उसे बताया कि ड्रक्टर रवी गुपता ने पूर्वा के खून की जाच के लिए आपके पास बिजवाया है इतना सुनते ही नर्स ने पूर्वा के उंगली से रख्थ की कुछ बूंदे लेकर एक शीशी के में डाल दी फिर जब जाच करा तब क्या करा उसने उंगली में से कुछ रख्थ की बूंदे लेकर एक शीशी में डाल दी एक शीशी देती है उसमें वो रख्थ की बूंदे डाल दी और उसे एक स्लाइड पर लगा दी स्लाइड होती है बच्चो काच की लंबी और पतली उसे बहुत है स्लाइड फिर बोली धवल तुम साइग साथ बज़े आकर रिपोर्ट ले जाना कितने बज़े का टाइम डिया उसको शाम को साथ बज़े का साइग का जब मैं पूर्वा की रत्की जाच की रिपोर्ट लेने गया तम नर्स ने मुझे रिपोर्ट दे देवेगा धवल पूर्वा को अनीमिया है कौन सा रोग बताया उसको अनीमिया रोग अब देखे बच्चों यह अनीमिया क्या है चिंता की कोई बात नहीं उस दिन दवा लेने से पूर्वा बिल्कुल ठेक हो जाएगी मैंने जिग्यासा वश नर्स से का सिस्टर एक सवाल पूछू क्या का उसने कि सिस्टर में एक सवाल पूछू अब देखे बच्चों जब उसकी रिपोर्ट आई और उसमें निकला अनीमिया तो अब अनीमिया के बारे में धवल उससे कुछ पूछेगा किस से पूछेगा नर्स से अनीमिया से आपका क्या मतलब है sister क्या question किया उसने दवले कि अनीमिया से क्या मतलब है मैंने पूछा यह जानने के लिए तुम्हें रक्त के बारे में जानना होगा अब यह क्या का उसने कि अगर तुम यह जानना चाहते हो तो तुम्हें पहले रख्त के बारे में जानना होगा किसने का बच्चों नर्स ने कहा फिर वह बोली धवल देखने में रख्त लाज द्रव्य के समान दिखाई देता है आपने भी देखाऊगा ना ब्लट को कैसा दिखता है वो रैड रैड कलर का दिखाई दिता है यदि इसे हम शुष्मद रशी यंत्र से के द्वारा देखें तो ये भानुमति के पिटारे के से कम नहीं है अगर हम इसको शुष्मदर्शी यंत्र से देखें, शुष्मदर्शी यंत्र याने बिल्कुल एक ऐसा यंत्र होता है, जिससे बिल्कुल बारिक से बारिक कण भी साफ साफ दिखाई देता है, तो उसने बताया, अगर हम इस रफ्त को उससे देखते हैं, तो ये भानुमति के पिटारे के समान दिखाई देता है अब भानुमति का पिटारा क्या होता है एक एसा पिटारा जिसमें बहुत सारी चीजें भरी हुई रहती है मोटे तोर पर इसके दो भाग होते हैं एक भाग तो तरल है इसे हम प्लाजमा करते हैं कितने भाग होते हैं? दो भाग होते हैं एक भाग क्या है? तरल है इसे हम क्या करते हैं? प्लाजमा करते हैं दूसरा वह जिसमें चोटे बड़े कई तरह के कण होते हैं, और दूसरा भाग होता है जिसमें कुछ कण चोटे होते हैं और कुछ कण बड़े होते हैं, कुछ लाल होते हैं और कुछ सफीद होते हैं, और कुछ एसा जिनका कोई रंग नहीं है, उन्हें प्लेटलेट्स कहा ज जाता है और कुछ ऐसे भी होते हैं जिनका कोई रंगी नहीं है उन्हें क्या केते हैं प्लेट लेट्स कहा जाता है यह कंड प्लाजमा में तेरते रहते हैं और यह किस में तेरते रहते हैं प्लाजमा में तेरते रहते हैं प्लाजमा के बारे में मैंने भी बताया था ना आपक कि प्लाजमा किसे कहते हैं प्लाजमा बच्चों भी मैंने इसके उपर वाले पेरग्राफ में आपको समझाया था कि जो रक्त के दो तरह से भाग होते हैं तो एक जो भाग होता है तरल भाग जो की तेरता हुआ रहता है उसे हम क्या कहते हैं प्लाजमा कहते हैं किसे कहते हैं प्लाजमा रख्त के दो भाग होते हैं वह भाग जो तरल होता है इसे हम प्लाजमा कहते हैं तो अब आगे देखिए इतना कहके नर्स ने जो नर्स थी उसने सुख्षमदर्शी यंद्र के नीचे एक स्लाइड लगाई किसे बता रही है नर्स दवल को बता रही है इतना बताने के बाद नर्स ने क्या क्या सुख्षमदर्शी यंद्र के नीचे एक स्लाइड लगाई और उसे फोकस करते हुए बोली किसको फोकस करते हुए बोली उस स्लाइड को देखो दवल शुख्षमदर्शी यंद्र द्वा आप देखिए उस स्लाइड को देखकर क्या हुआ दवल आश्चरे से उचल पड़ा रगत की एक भूंद में इतने सारे कन इन्हें देखकर तो एसा लग रहा है मानो छोटी छोटी बालू शाई रग दी हो क्या एक्जामपल दिया हुआ उसने कि एसा लग रहा है मानो छोटी छोटी बालू शाई रग दी हो नर्स ने बताया, एक बून्द में इनकी संक्या लाखों में होती है, कितनी होती है एक बून्द में लाखों में, अगर आपके कभी कहीं ब्लड निकल जाता है, तो उसमें जो वो चोटे-चोटे कणें, उनकी कितनी संक्या होती है, लाखों में, नर्स ने बताया, एक बून् रख्त लें तो इसमें 40-55 लाग गण मिलेंगे कितने कण मिलेंगे 40-55 लाग गण मिलेंगे इनके कारण ही हमें रख्त लाग रंग का नजर आता है यह कण हमारे शरीर के लिए दिन रात काम करते हैं सांस लेने में तुम्हें साफ हवा से ऑक्सिजन मिलती है उससे शरीर के हर इससे में पहुचाने का काम इन कणों का ही है अब देखो कणों का क्या काम बताया बच्चों उसने कि ये कड़ा हमारे शरीर के लिए रात दिन काम करते हैं जब हम सांस लेते हैं तो जो सांस लिए हमने उस सांस को साफ करके हवा से ओक्सिजन मिलती है क्या मिलती है सांस लेने में तुम्हें साफ हवा से ओक्सिजन मिलती है उसे शरीर के हर इस्से में पहुचाने का काम ये कड़ ही करते हैं अब आएए बच्चों पेज नंबर 53 पर इनका जीवन काल लगबग चार महिने काम होता है किसका होता है बच्चों चार महिने काम जो हमारे शरीर में कड़ होते हैं रक्तों में जो कण होते हैं उनका मैने चार मैनों का काल होता है पर ये एक साथ नहीं दिरे दिरे नश्ट होते हैं और ये किसे होते हैं एक साथ नश्ट नहीं होते हैं दिरे दिरे नश्ट होते हैं साथ-साथ शरीर में नएकण भी बनते हैं अब क्या बताया उन्होंने कि जो हमारे एग मीमी रगत ले और उसमें 40 से लेके 55 लाग तक कणू होते हैं और इन कणों की वज़े से ही रगत लाग रग का नजर आता है ये कणा हमारे शरीर में क्या करते हैं दिन रात काम करते हैं और सांस लेते हैं जब तो जो सांस लेते हैं हम तो उस हवा को जो हमें ऑक्सिजन मिलती है उस ऑक्सिजन को क्या करते हैं बच्चों ये सारे शरीर में पहुचाते हैं पर ये जो कण हैं ये क्या होते हैं चार महिने के अंदर धीरे-धीरे नश्ट हो जाते हैं और साथ में नएकण भी बनते रहते हैं मैंने जिग्यासा पूचा अब मैंने क्या पूचा देखिए मुझे जरा विस्तार पुर्वक इनके बारे में समझाईए क्या पूचा दवने कि मुझे ये जो नस्ट भी होते हैं और नएकण भी बनते हैं इसके बारे में मुझे विस्तार से बता उसे कारखाने होते हैं जो रग्तकणों के निर्मान कारे में लगे रहते हैं अब बच्चों देखो जो हमारी हड्डिया हैं हड्डियों के बीच में क्या होता है एक मज्जा भाग होता है मज्जा भाग क्या होता है एक ऐसा कारखाना होता है जिसमें ये रग्तकणों निर्म श्रान-कारे में लगे हुते हैं इसके लिए अब हमें शरी उल्ष प्रोटीण लोह तत्व विटामिन रोपी कच्छे माल की ज़रत होती है अब क्या क्या बताया, यह काई से बनते हैं, प्रोटीन से बनते हैं, लोह दत्व से बनते हैं, विटामिन रूपी, कच्छे माल की ज़रत होती है, जब हम उप्युक्त मात्रा में प्रोटीन आहर लेते हैं, तब यह प्रदार्थ हमें मिलते रहते हैं, और जब हम अपना खान तो उसमें प्रोटीन आर लेते हैं तब ये प्रदार्थ क्या होता है हमें मिलते रहते हैं जैसे हरी सब्जों में फल दूद अंडा मास आदी में ये तत्व प्रयाप्त मात्रा में होते हैं इनकी कमी से रब्त कण नहीं बन पाते हैं और इनकी कमी से क्या होता है रब्त कण न लगे रहे हैं जब हमारे शरीर में परोटिन लेते हैं तो यह तरल दाड़ में मिलते रहे हैं मिलते हैं होते हैं सब अगर किंग हमारे चाहरी कर süci देते हैं और रग्तकण नहीं बन पाथे। रक्त कण नहीं बन पाते हैं और लाल कणों की कमी को ही अनीमिया कहते हैं अब ये जो अनीमिया बताया था उसने वो क्या था लाल रक्त की कमी से ही क्या बनता है बच्चों अनीमिया बनता है तो आप देखिए इनकी कमी से ही रक्त नहीं बन पाता क्या नहीं बन पाता रक्त क पूरा समझेंगे और आप आज यहां तक ही रेट करेंगे किया होता है और अनीमिया की कमी से होता है तो आप भी अच्छे अच्छे फूड खाएंगे, टाइम से खाना खाएंगे, हरी सबजी खाएंगे और मम्मी जो भी सबजी बनाती है उसको खाने में नानुकुर नहीं करेंगे थैंक यू